इन गायों को अवैध तरीके से बांग्लादेश पहुँचाने की तैयारी चल रही है। हर मवेशी पर कुछ खास निशान बनाए जाते हैं, जिससे सीमा पार मौजूद तस्कर पहचान सकें कि दाम किसे चुकाना है। भारत से गायों की तस्करी करने वाले और जेल जा चुके एक शख्स ने इस धंधे के राज खोले।
कैटल के कोई वैल्यू नहीं है। कैटल कोई जो है तो नेपाल से भी आती है, बिहार से भी आती है, लोकल भी आती है। ये कैटल एक्चुअली यहाँ अगर मान लीजिए जिस कैटल का दाम है ट्वेंटी थाउजेंड और बांग्लादेश में जाके वो जो है तो फोर्टी थाउजेंड के आसपास दाम होती है उसके।
जो लोग जाते हैं, जो लोग कराते हैं उसको, उनको कितना पैसा मिलता होगा?
उनको एक जोड़ी पे छः सात हज़ार रुपया मिलता है।
बांग्लादेश सीमा तक गायों को पहुँचाने का काम आसान नहीं है। जब सुरक्षा कड़ी दिखने लगती है, तब गरीब और खुद को अनजान बताने वाले किसानों का भी सहारा लिया जाता है। भारत से बांग्लादेश तक गायों की तस्करी का सिलसिला पुराना है। पश्चिम बंगाल के अलावा असम और मेघालय वो राज्य रहे हैं जहाँ से एक जमाने में लाखों गायों की तस्करी होती थी। सिलसिला कम हुआ है, लेकिन आज भी जारी है।
এক দেড় বছর আগত তো পুরাই চলছে। হ্যাঁ রাতে ধরো গাড়িতে বা হাঁটি নিয়ে যাওয়া পুরা বড় গরুর বিজনেস চলছে।
एक डेढ़ साल पहले तक दिन रात Smuggling होती थी, कभी गाड़ी से तो कभी पैदल। बड़ी वाली गायों की तस्करी बेरोक टोक जारी थी।
কিন্তু এক বছর থেকে বিজনেসটা না হওয়ার মতো কমে গেছে আর কি।
फिलहाल बड़ी गायों की नहीं, बल्कि छोटी देसी गायों की तस्करी चल रही है।
এখন একেবারে কমে নেই, কিছু কিছু আছে আর কি, কিন্তু বড়টা নাই, ছোট গরু আর কি চলছে আর কি।
असम समेत भारत के ज्यादातर राज्यों में गोमांस खाने पर पाबंदी है, लेकिन जैसे जैसे आप भारत बांग्लादेश की सरहद की ओर बढ़ते हैं, गाँव देहात में दिखने वाली गायों की संख्या बढ़ती जाती है।
हमारा जो इधर जो आदमी है सब गरीब आदमी है, उतना ज़्यादा धनी नहीं है। दो चार सबका पास है, दो चार गाय, और जब मिल्क देना बंद हो जाता है तब बाजार में लेके आता है। अब तो जानिए जो शादी वादी हो रहा है, शादी में दो चार गाय लगता है, यहाँ से लेकर जाता है, वो, वो लोग खा जाता है।
भारत बांग्लादेश सीमा पर बसे इस गाँव में मवेशियों की यह बाजार करीब करीब हर दूसरे दिन लगती है। यहाँ के स्थानीय लोग बहुत बड़ी संख्या में मवेशी पालते हैं क्योंकि उनको पता है कि सीमा के उस पार उसकी खास डिमांड है। दोनों देशों के बीच 4000 किलोमीटर लंबी सरहद है, जहाँ ब्रह्मपुत्र और अन्य नदियाँ इन दो देशों को अलग करती हैं, वहाँ तस्करी को रोकना एक बड़ी चुनौती है। इन गायों को कल देर रात ब्रह्मपुत्र नदी से बचाया गया है और इनको दोबारा ऑक्शन हाउसेज में भेजा जाएगा। हो सकता है कि इनकी जैसी कुछ और बांग्लादेश की किसी स्लॉटर हाउस में पहुँच चुकी हों। चुनौती तब और बड़ी हो जाती है जब तस्करी के दौरान पकड़े गए मवेशी दोबारा भारतीय बाजारों में पहुँच जाते हैं।
It's a constant effort. The tactics or the modus operandi, whatever you say, of, of the cattle smugglers.
हमारे पास कोई एक प्लान नहीं जिससे मवेशियों की तस्करी पर पूरा अंकुश लग सके।
We also
तस्करों के तरीके बदलते रहते हैं और हमें भी वही करते रहना पड़ता है ताकि उन्हें पकड़ सकें।
challenge, I would uh, say,
सबसे बड़ी चुनौती है मैन पावर की कमी। दूसरी सबसे बड़ी दिक्कत है बांग्लादेश के साथ करीब 50 किलोमीटर लंबी नदी की सीमा।
once the rainy season starts, and uh, becomes very difficult.
हालाँकि बीएसएफ तो अत्याधुनिक तकनीक वाली स्पीड बोट से पेट्रोलिंग करती है, लेकिन स्थानीय पुलिस के पास इनकी काफ़ी कमी है।
The movement of our force, we need, uh, we have to take the help of uh, you see, boats and all.
इसमें कोई शक नहीं कि गायों की तस्करी में थोड़ी कमी दिखती है, लेकिन जिस पैमाने पर तस्करी अभी भी जारी है उस पर पूरी तरह काबू पाना उतना ही नामुमकिन भी लगता है। नितिन श्रीवास्तव, बीबीसी, असम।